जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को करवा चौथ व्रत से जुड़ी आपके सभी सवालों का जवाब यहाँ पे बताएंगे। जैसे पीरियड में व्रत कैसे करें, इस साल व्रत की शुरुआत करें या नहीं करें, प्रेगनेंसी में व्रत कैसे करें, सास नहीं है तो सरगी किससे लें, कुंवारी लड़की व्रत कैसे करे, चंद्र पूजन की थाली में क्या क्या रखें एवं दो करवा यूज होता है तो दोनों करवे में क्या भरें और करवा का क्या करें बाद में। तो दोस्तों, करवा चौथ व्रत से जुड़ी आपके सभी सवाल का जवाब इस वीडियो में मैं आपको दूंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं जो सवाल सबके मन में आ रहा है, नए जो नया नया व्रत स्टार्ट करना चाहते हैं, चूँकि इस बार मलमास लगा है, अधिक मास लगा है, तो लोगों के मन में दुविधा है कि व्रत करें कि नहीं, व्रत की शुरुआत इस बार कर सकते हैं कि नहीं। जो नया नया जिनका शादी हुआ है, नई नवेली दुल्हन है, तो इस साल व्रत करें या ना करें, इस बात की उलझन में वो दुविधा में है। तो आपको बता दें कि दोस्तों, जब जब मलमास या अधिक मास या खरमास लगता है तब तब कहा जाता है और मान्यता है कि जब तक संवत ना जल जाए तब तक किसी व्रत की शुरुआत नहीं करनी चाहिए। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि जिस मास में मलमास लगता है उस मास में पड़ने वाले व्रत त्योहार का प्रारंभ नहीं करना चाहिए। मेरे विचार से इस साल आप नए व्रत की शुरुआत ना करें तो ही अच्छा होगा। दूसरा सवाल है, मासिक धर्म में हम करवा चौथ व्रत की पूजा कैसे करें, करें या ना करें। पीरियड में व्रत करने की मनाही नहीं होती है। आप व्रत करेंगी लेकिन आपको देव स्पर्श नहीं करना होगा, मतलब कि आप पूजा पाठ में सम्मिलित नहीं होंगे। आप दूर से ही कथा सुन सकते हैं। एक अलग छलनी लेकर चंद्र दर्शन करके पति का चेहरा छलनी से देख सकती हैं, लेकिन चंद्रमा पूजन आपको नहीं करना है। गर्भवती महिला व्रत कैसे करे, वो व्रत छोड़ सकती है या नहीं, अगर करे तो किस विधि से करे। जी हाँ दोस्तों, गर्भवती महिला व्रत करेगी लेकिन वो कुछ अलग नियम अपना सकती है। जैसे वो सुबह के समय व्रत पूजन, व्रत कथा सुन ले और उसके बाद फल जूस वगैरह ग्रहण कर ले। बस आपको अन्न का सेवन नहीं करना है और रात्रि में चंद्र पूजन करके व्रत आपको खोलना है। सरगी कब खाएं, सास नहीं है तो सरगी किससे लें।
दोस्तों, सरगी सास द्वारा बहू को दी जाती है, जो व्रत से पहले बहू खाकर व्रत का संकल्प लेती है और यह सूर्योदय से पहले खाई जाती है व्रत वाले दिन। अगर सास नहीं है तो खुद ही सरगी का इंतज़ाम कर लीजिए। सरगी में आप फल, जूस, ड्राई फ्रूट या सेवई ले सकती हैं। कि नमकीन खाना खाने से आपको प्यास लगने की समस्या हो सकती है, इसलिए आप प्रयास करें कि मीठा फल ही खाएं, मीठी चीज़ें ही ग्रहण करें सरगी में। अगला सवाल है कि श्रृंगार की सामग्री का क्या करें और करवे में जो भर के रखा है उसका क्या करें अगर सास नहीं है तो। दोस्तों, श्रृंगार का सामान जो रहता है वो सास को दिया जाता है करवे के साथ, लेकिन अगर सास नहीं है तो आप घर के किसी भी, ससुराल के किसी भी बड़े बुजुर्ग जैसे ननद, देवरानी, जेठानी आदि को आप दे सकती हैं। अगर कोई भी नहीं है तो आप उसको खुद इस्तेमाल में ला सकती हैं। कुंवारी लड़की व्रत करे या ना करे और करे तो कैसे करे? कुंवारी लड़की व्रत करेगी लेकिन वह तारों को बिना छलनी के देखकर व्रत खोल सकती है। सरगी नहीं मिलेगी इस कारण वह किसी को सुहाग का सामान भी नहीं देगी। सादा व्रत उसको रखना है सिंपल, और प्रेमी या मंगेतर की लंबी उम्र की कामना करनी है। अगर आप अपने पार्टनर को लेकर निश्चिंत हैं, मतलब शादी होनी ही है, तभी आप करवा चौथ का व्रत करें। मतलब कि सगाई हो गई है, शादी तय हो चुका है, तभी आप करवा चौथ का व्रत कर सकती हैं। चंद्र पूजन की थाली में क्या क्या रखें? चंद्र पूजन की थाली में रोली, अक्षत, चांदी का सिक्का, सफ़ेद फूल, सफ़ेद मिठाई, घी का दीपक, छलनी, अर्घ देने का लोटा और एक अलग पानी का लोटा या ग्लास, चीनी, दूध। चंद्रमा को अर्घ देने के लोटे में चीनी और दूध अवश्य मिलाएं। श्रृंगार का सामान जिसे सुहाग की सामग्री बोलते हैं वो आप अपने सास को दे सकती हैं। ये सब चीज़ें आप चंद्र पूजन की थाली में अवश्य रखें। करवे में क्या भरा जाता है? दोस्तों, करवे में पंचमेवा लड्डू, गेहूं एवं शक्कर रखा जाता है। नई फसल को भरने की प्रथा है, इसलिए चावल या पोहा, गेहूं कुछ भी रखा जा सकता है। उसके ऊपर आप ढक्कन रख के कुछ मीठा एवं दक्षिणा रखें। तो दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपके सारे सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा और इसके बावजूद अगर आपके मन में कुछ और सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकती हैं। मैं रिप्लाई देने का अवश्य कोशिश करूँगी। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो ये बहुत बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।